Welcome back. Mumbai में एक बार फिर से आपका स्वागत है। Raj Thackeray Aap Ki Adalat में है। चुनाव के मौके पर Aap Ki Adalat के इस इलेक्शन स्पेशल में Raj Thackeray पर अगला इल्जाम।
Aap Ki Adalat में Maharashtra Navnirman Sena के प्रमुख Raj Thackeray पर इल्जाम है कि ये नफरत की सियासत करते हैं।
आपको थोड़ा बुरा लग रहा होगा, लेकिन मैंने सोचा कि यहां महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के सैनिक हों तो भी मैं रिस्क ले लेता हूं आपसे पूछने का। और पहले तो आप मुझे बता दीजिए कि मैं सीधा पूरा साबुत वापस चला जाऊंगा दिल्ली।
जी बिल्कुल, मैं आपको एयरपोर्ट छोड़ने के लिए आऊँगा।
मुंबई में कर्नाटक से लोग आते हैं, गुजरात से लोग आते हैं, राजस्थान से आते हैं, हर जगह से आते हैं, लेकिन आपके निशाने पर सिर्फ बिहारी क्यों होते हैं?
उत्तर प्रदेश और बिहार से जो लोग आ रहे हैं यहाँ पे, हर एक आदमी हम लोग बोलते हैं कि हम लोग काम करने के लिए आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जब वो आते हैं कुछ समय के लिए वो काम करते हैं, काम करते रहते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पता चलता है आपको वो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी बना रहे हैं। एक एग्जाम्पल देता हूँ कि आजमगढ़ या प्रतापगढ़ से कहीं एक आदमी आया जिसने एक बहुत ही वाहियात स्टेटमेंट उस दिन किया, जिसका नाम है अबू आजमी। वो आदमी महाराष्ट्र में आता है और यहाँ पे आने के बाद दो जगहों से चुन के आता है। आप वो दो जगहें जाके देखिए, मैं आपको लेके जाऊंगा वहां पे। यहां पे रहने वाले जो लोग हैं बरसों से, वो है नहीं, वो उत्तर प्रदेश से आए हुए जो कुछ लोग हैं जिनको वहां पे बसाया गया है, उनसे वो चुन के आते हैं। तो ये जो राजनीति जो कर रहे हैं काम के नाम से, मैं उसके खिलाफ हूं। जैसे अगर देखा जाए, मेरे ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं, यहां पे भी आए होंगे। मेरे एक दोस्त है मिस्टर, अ, सुरेश गुप्ता, जो मेरे मित्र है, ओरिजिन होगा उनका उत्तर प्रदेश का, अच्छी मराठी बोल लेते हैं, मराठी स्कूल में पढ़े हैं, उनको कभी दिक्कत नहीं आई, मुझे भी कभी लगा नहीं कि वो ब-, ब-, बाहर के हैं। मेरे बहुत सारे गुजराती दोस्त हैं, बहुत सारे मुस्लिम दोस्त हैं।
लेकिन
अगर मैं इस तरह की अगर राजनीति मैं करता तो क्या वो मेरे दोस्त रहते?
शायद उनको लगता होगा कि दोस्त रहेंगे तो प्रोटेक्शन मिला रहेगा।
तो बाकी लोगों को भी मिला, मिलता होगा।
कहाँ प्रोटेक्शन मिलता है? देखिए कितनी लंबी लिस्ट मैं आपको बता सकता हूं। फरवरी से मार्च 2013 के कुछ लिस्ट निकाली मैंने। ठाणे में एक उत्तर भारतीय की जमकर पिटाई की मनसे के लोगों ने। सतारा में सैनिक स्कूल के दाखिले का किस्सा आपको याद होगा, वहां लोगों की पिटाई की।
जी जी
बहुत लंबी ऐसी लिस्ट है। तो लोगों को मारना पीटना ये कोई अच्छी बात है क्या?
नहीं, आप जो सवाल मुझे कर रहे हो ना, आपने कभी आसाम की जनता को नहीं की। यानी यहां पे तो, यहां पे तो कुछ वैसे हुआ नहीं था ज्यादा, लेकिन वहां पे तो आसाम के लोगों ने बिहारियों को जलाया था, उनकी गर्दनें काटी थी, उनको मार डाला था,
वो भी गलत है
लेकिन इतना आपने चलाया नहीं क्योंकि टीआरपी नहीं होगा शायद।
बिल्कुल। ऐसे सवाल में आपको मैं ईमानदारी से बताता हूं, शायद कोई भी इंप्रेशन हो, हम कभी टीआरपीज रेटिंग का ख्याल नहीं करते हैं।
जी बिल्कुल, मैं आपकी बात, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूं, आप सीधा आप पे मत लेना, मैं आप जनरल चैनल्स की बात कर रहा हूं मैं, फिर वो हिंदी चैनल्स हो या इंग्लिश चैनल्स हो।
मान लीजिए नहीं दिखाते हैं उसको प्रमो, तो भी,
यानी मैंने एक बार कुछ एक, एक किसी ने उस आंदोलन के वक्त एक कुछ <laughs> समोसे की गाड़ी थी जो सब समोसे रोड पे गिरे हुए थे, देखो raj thackeray के लोगों ने क्या किया। वो क्लिप इतनी बार दिखाई कि मैंने वो जितने समोसे थे वो मैंने गिन लिए।
लेकिन लोगों में डर तो है। ये देखिए पूरी कवर स्टोरी, मराठी भावनाओं को उभारने की MNS के नेता की कुटिल चाल देश के लिए घातक।
ये किसने लिखा है?
ये इंडिया टुडे मैगजीन है, उसकी पूरी कवर स्टोरी है।
हाँ, वो तो लिखेंगे ही ना, वो तो लिखेंगे ही ना। बिना समझे अगर आप ये करते रहेंगे, आप यही चीज गोवा के चीफ मिनिस्टर ने कहा था जब बिहार से जब वहां पे एक ट्रेन जा रही थी, महाराष्ट्र में आज 48 ट्रेनें आती हैं रोज, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड से। हम्म? जब गोवा में एक ट्रेन शुरू हुई थी तब गोवा के चीफ मिनिस्टर थे पर्रिकर के पहले जो थे, उन्होंने कहा था ये ट्रेन बंद कर दो, हम, हमें भिखारियों की ट्रेन नहीं चाहिए। तब किसी ने कुछ नहीं बोला। मेरे पास उनके स्टेटमेंट्स हैं।
तो ये महाराष्ट्र के लिए गर्व का विषय नहीं होना चाहिए कि पूरे देश से लोग यहां आते हैं,
बिल्कुल नहीं,
पसंद करते हैं महाराष्ट्र को।
जरूरत नहीं। आप अपने अपने जो इलाके हैं वो पहले सुधारो। मैं narendra modi जी को मैं वही विनती करूंगा कि अगर वो प्रधानमंत्री बनते हैं तो पहले वो उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड की तरफ पहले 5 साल देख ले, बाकी कहीं ना देखे। जिस, जिस प्रांत से अभी आप देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी उत्तर प्रदेश, इंदिरा जी उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी उत्तर प्रदेश, लाल बहादुर शास्त्री उत्तर प्रदेश से, अटल बिहारी वाजपेयी जी उत्तर प्रदेश से, बहुत सारे वीपी सिंह उत्तर प्रदेश से, इतने प्राइम मिनिस्टर्स जिस स्टेट से आज तक हुए हैं उस स्टेट से लोग काम के लिए बाहर निकल रहे हैं, वो कोई अच्छी चीज नहीं है।
अगर इतने प्रधानमंत्री वहां पे, वहां से जाने के बाद अगर वहां के लोगों को अगर रोजगार नहीं मिल रहा है और रोजगार के लिए वो अगर बाहर निकल रहे हैं, वो शर्म की बात है। और उनका पूरा बोझ महाराष्ट्र क्यों ले ले? और अगर महाराष्ट्र को अगर ये बोझ उठाना है तो एक्स्ट्रा पैसे दे दे।
लेकिन अगर वहां से काम करने के लिए यहां लोग आ जाएं तो आप उनको क्रिमिनल कहेंगे, आप उनको अपराधी कहेंगे।
हम्म। आप, आप पुलिस स्टेशंस में जाइए, पुलिस रिकॉर्ड्स देख लीजिए और लस-, लास्ट 10 साल में, 15 साल में आप क्राइम रेट महाराष्ट्र का देख लीजिए और उसमें सबसे ज्यादा कौन लोग हैं वो भी आपको पता चलेगा।
मैं थोड़ी रिसर्च की थी,
हम्म। अ-, ये मुझे मालूम होता तो मेरी रिसर्च भी मैं लेके आता।
मुंबई पुलिस की वेबसाइट पर तो नाम नहीं है, लेकिन नागपुर और पुणे की जो पुलिस की साइट्स हैं उस पर जो जानकारी है, और मैं कोई बहुत एक्सपर्ट नहीं हूँ सरनेम के मामले में, लेकिन ये नाम है गवली, कांबले, मांजलकर, शिंदे, ये यूपी बिहार के तो नहीं लगते नाम।
देखिए, हर एक स्टेट में तो, अ, इस तरह के लोग तो होते ही हैं, हर स्टेट में जाएंगे तो आपको मिलेंगे, लेकिन परसेंटेज किसका ज्यादा है? ज-, जैसे आप जब क्रिमिनल्स देखते हैं तो आपको मराठी पहले दिखाई दिए होंगे, मैं जब देखता हूं तो मुझे यूपी बिहार के पहले दिखाई देते हैं। और बात किसी के रहने या ना रहने की नहीं है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बाहर से आए हैं, जो अच्छी तरह रह रहे हैं यहाँ पे। ऐसे बहुत सारे नॉन महाराष्ट्रियन भी हैं जो बरसों से यहाँ पे रह रहे हैं।
जब आप ऐसी बातें कहते हैं ना, तभी बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार को कहना पड़ा ये सिरफिरा है।
नहीं, अभी बिहार की चीफ मिनिस्टर है, अभी मैं क्या बोलूं। बिहार की स्थिति है, आपको भी मालूम है वहां पे क्या है। ये नीतीश कुमार जब पहली दफा चीफ मिनिस्टर बने तो उन्होंने पचास हजार क्रिमिनल्स को पहले अंदर डाल दिया, यानी पचास हजार तो थे, ये तो था ना, बिल्कुल।
ऐसी स्थिति तो खराब थी बिल्कुल।
तो वहां से अगर यहां पे क्रिमिनल्स आ रहे हैं, उनके खिलाफ अगर मैं कुछ बात कर रहा हूं तो आप मुझे सरफिरा कह रहे हैं।
उन्होंने कहा ये इन लोगों की आदत है, ये चार पांच लोगों को पीट करके उनका वीडियो बनाते हैं, उसका प्रचार करते हैं, टीवी पर दिखाते हैं और लोगों को डराते हैं।
बहुत दूर है वो स्टेट, नहीं मालूम उनको देश कहां जा रहा है। आप ही के चैनल वाले लोग होते हैं ना, मैं क्यों वीडियो निकालूं?
लेकिन बिहारियों से इतनी ज्यादा नाराजगी क्यों है?
बात बिहारियों की, बात बिहारियों की नहीं है, आप समझ लीजिए। बात यह है कि मैंने कल ही परसों किसी को कहा था कि देखिए, मुंशी प्रेमचंद जी अगर आएंगे, हरिवंश राय बच्चन जी अगर आएंगे, raj thackeray रेड कारपेट डाल देगा।
उनका स्वागत करेंगे और अमिताभ बच्चन का नहीं करेंगे।
क्यों नहीं करूंगा? उस दिन तो मेरे साथ में थे।
लेकिन उसके पहले, उसके पहले आपने कहा कि इनका उत्तर प्रदेश से ज्यादा प्रेम है, इन्होंने स्कूल वहां बनाया, महाराष्ट्र में क्यों नहीं बनाया।
क्या था? आपने, आप क्या करते हैं, आधा स्टेटमेंट ले लेते हैं, मेरा पूरा स्टेटमेंट लेते नहीं। जो उस वक्त मैंने कहा था वही चीज मैंने उनके सामने भी कही। मुझे लगता है कि अमिताभ बच्चन, लता मंगेशकर जी, सचिन तेंदुलकर, इनको किसी स्टेट के एम्बेसडर नहीं बननी चाहिए, ब्रांड एम्बेसडर। वो इस देश के ब्रांड एम्बेसडर्स हैं। और मैंने उस वक्त कहा था कि जब मैं मराठी की बात करता हूं तो आप मुझे बोलते हैं ये प्रांतीय है या ये संकुचित है। मैं बोलता हूं कि हर एक आदमी को अपने स्टेट के प्रति प्यार होता है। अमिताभ बच्चन जी को अगर उनके स्टेट के प्रति प्यार है, उन्होंने इलाहाबाद में इलेक्शन लड़ी थी, उन्होंने भोजपुरी फिल्मों में काम किया था, जो भी कुछ है, एक उन्होंने कन्याशाला निकालने का वहां पे प्रस्ताव रखा था वगैरह वगैरह। तो इतने बड़े कलाकार को अगर अपने स्टेट के प्रति, अपने राज्य के प्रति अगर प्यार हो सकता है, तो raj thackeray बहुत छोटा आदमी है, उसको अपने स्टेट के प्रति प्यार नहीं होगा क्या? मेरा सिर्फ इतना ही कहना था। आप लोगों ने क्या किया, पहले का उठा लिया।
लेकिन कुछ ना कुछ तो बदला है, क्योंकि उस समय तो अमिताभ बच्चन को माफी मांगनी पड़ी।
क्या? किस? नहीं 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 नहीं, वो एपिसोड अलग था,
वो जया बच्चन के बयान,
वो जया बच्चन जी का एपिसोड था, वो अमित, अमिताभ बच्चन जी का एपिसोड नहीं था।
हाँ मुझे मालूम है,
तो आपको भी मालूम होगा, तो आप भी बताइए ना।
लेकिन अब जब मैंने देखा, अब मैं आपकी पूरी बात बताता हूं।
जी।
आपने अपना भाषण शुरू किया, आदरणीय अमिताभ बच्चन साहब, भारतीय फिल्म के इतिहास में पिछले 100 वर्ष में इतना बड़ा कलाकार न हुआ है न होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, उसमें क्या है,
तो आपका नजरिया तो बदला है ना। पहले तो आप
यही तो मैंने बात की थी कि इतना बड़ा कलाकार जो आज तक हुआ नहीं है, और ये मैंने पब्लिकली कहा है, तो ऐसे नहीं है कि मैंने उस वक्त कहा था। 2008 या 2000, हाँ, 2008 के मार्च के शिवाजी पार्क मैदान में जो मेरा भाषण हुआ था उसका फुटेज भेज देता हूं, उसमें और उसमें कुछ फर्क नहीं है।
फिर मेरे नजरिए में नहीं, मतलब हाँ,
आपके नजरियों में फर्क आ गया। आपके यानी मैं, आप जब बोलता हूं ना तब आप, आप सारे चैनल्स के प्रतिनिधि हैं, ऐसे पकड़ लीजिए।
मैंने तो उस पर अबू आजमी का बयान देखा, उन्होंने कहा अमिताभ बच्चन के साथ स्टेज शेयर करके raj thackeray ने गद्दारी की है।
किसके ऊपर हम लोग बात करें वो भी तो कुछ है कि नहीं। जिस आदमी ने इतनी गंदी स्टेटमेंट जो निकाली अभी, जिसकी बहू ने शर्म महसूस किया कि अगर ये मेरे ससुर ने बोला है तो मुझे शर्म आती है, ऐसे आदमी के बारे में हम लोग बात क्या करें?
मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूं इस बात से,
जिसके घर में जिसका स्थान नहीं है वो बाहर आके क्या बात करेगा? जिसकी नज़र में, जिसकी नज़र में अपने यहाँ की औरतों के बारे में इस तरह के ख्याल है, उस आदमी के बारे में हम लोग क्या बात करें?
बिल्कुल आपकी बात सही है, मैं बिल्कुल सहमत हूं। अबू आजमी ने और उनकी पार्टी के अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव ने
जी क्या बात की उन्होंने?
जो महिलाओं के बारे में उन्होंने कहा, शायद वो कुछ को कोई कभी कोई माफ नहीं कर सकता उसको।
बिल्कुल, और उनके स्टेटमेंट के बारे में हम लोग क्या बात करें?
लेकिन ये तो आप जानते होंगे, सुप्रीम कोर्ट ने, ये मई 8 2010 का फैसला है, सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख Raj Thackeray से कहा कि वो उत्तर भारतीयों को निशाना बनाकर उकसाने वाले भाषण देने से बाज आएं।
क्या है अभी सुप्रीम कोर्ट में कौन सी मेरी फुटेज गई है मुझे नहीं मालूम। बहुत बार ऐसे होता है कि मैं यहाँ पे मराठी में कोई एक चीज़ बोलता हूँ जहाँ पे बहुत सारे हिंदी और इंग्लिश चैनल्स पे उसका ट्रांसलेशन गलत तरीके से दिखाते हैं। मैं आपको एक बात बोलता हूँ, यहाँ पे एक लड़का है, आज भी है, वो एक चैनल में काम करता है। जब मेरा भाषण एक जगह पे हुआ था, उसके बाद मैं ऐसी कुछ चीज़ मैंने कही थी और वहाँ पे चैनल पे वो जो एंकर लड़की थी उस वो कुछ गलत बता रही थी। वो लड़के ने उसको फ़ोन करके बताया कि आप गलत बता रही है, उन्होंने ऐसे नहीं कहा है। तो उस लड़की ने कहा शट अप, तुम तुम्हारा काम करो, हम हमारा काम करेंगे। इसका मतलब क्या है?
ये ठीक नहीं है।
तो अगर मैं जो बोल रहा हूं अगर गलत तरीके से ट्रांसलेट करके अगर आप दुनिया को दिखा रहे हो और उससे अगर आप आ, आ, समाज में या दो स्टेट्स में या और जगह पे अगर झगड़ा लगा रहे हो, वो भी तो गलत है। मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू है, पहले आप समझ लो।
नहीं, आज Aap Ki Adalat में आपको इसीलिए बुलाया कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू जनता के समझ में आ जाए, और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि आपने जिस सफाई से बगैर किसी सवाल को टाले जवाब दिए, मुझे लगता है कि जनता को जरूर समझ आया होगा कि बिहार के मामले पर, उत्तर प्रदेश के मामले पर आपका स्टैंड क्या है।
मैं क्यों मैं नहीं मैं मैं क्यों मैं क्यों गुस्सा करूं बिहार के ऊपर और यूपी के ऊपर? कुछ लोग यहां पे जो आते हैं, अगर वो वहां से है और यहां पे अगर दंगा मस्ती करते हैं, बहुत सारे अच्छे भी लड़के आते हैं, अच्छे परिवार के भी लोग आते हैं, उनको पूछिए कभी Raj Thackeray के लिए, Raj Thackeray ने या Raj Thackeray के लोगों ने उनको कभी परेशान किया है? लेकिन जिस तरह से जो लोग रास्ते पे आके, अभी पकड़ लीजिए उस दिन जो मोर्चा निकला था आज़ाद मैदान पे, बराबर, वहां पे कुछ मुसलमानों ने मोर्चा निकाला था। उसके बाद फिर वो पुलिस को मारा, फिर वो जो लड़, जो लड़कियां थी, पुलिस कांस्टेबल्स थी, उनको अंदर खींच के जो भी कुछ किया उन्होंने, आपको मालूम होगा। जब सर्वे किया पता चला कि मुंबई महाराष्ट्र के रहने वाले मुस्लिम नहीं थे वो, उसमें से बहुत सारे बांग्लादेश के थे।
और ये जब आते हैं तो थ्रू बिहार, थ्रू उत्तर प्रदेश वहां से आते हैं, क्योंकि रास्ता ही वही है। अभी बांग्लादेश से आना है तो आप केरला से स्टार्ट नहीं कर सकते ना। तो यहां का जो आप देखिए ना, यहां पे जो कभी कभार जो हिंदू मुस्लिम राइट्स होते हैं, आप देखिए जहां पे महाराष्ट्र का मुस्लिम मुस्लिम रहता है, महाराष्ट्र का मुसलमान जहां पे रहता है, आपको वहां पे राइट्स दिखाई नहीं देंगे।
ये जो आज़ाद मैदान की जिसका जिक्र कर रहे हैं, वहां पर बहुत सारे मीडिया कर्मियों की भी पिटाई की गई थी, वो भी वैंस को जला दिया गया था।
जी बिल्कुल बिल्कुल। तो आप पुलिस को पूछिए वो थे कौन। महाराष्ट्र में रहने वाला जो आदमी रहता है, उसका घर यहां रहता है, उसका परिवार यहां रहता है, उसका काम यहां पे रहता है, उसको कोई जरूरत नहीं है ऐसी हल, हरकत करने की, वो कभी करेगा भी नहीं। जो बाहर से आते हैं वही ऐसी हरकतें करते हैं।
तो इसका इलाज ये है कि उत्तर प्रदेश में, बिहार में ऐसी डेवलपमेंट की जाए कि लोग वहां से यहां आने के लिए,
बिल्कुल तरीका तो वही होगा ना, और क्या होगा।
तो जो महाराष्ट्र के बड़े बड़े उद्योगपति उनको कहिए वहां कुछ उद्योग लगा दें जाके।
टाटा भी तो गए थे वहां पे, जमशेदपुर में कब कब पहुंचे वहां पे, लेकिन वहां की स्थिति ऐसी है कि कोई इंडस्ट्रियलिस्ट वहां पे जाने के लिए डरता है, क्योंकि इंडस्ट्री निकालने के पहले ही उनको प्रॉफिट चाहिए। बाकी लोगों को कौन सा इंडस्ट्रियलिस्ट देगा। तो मुझे लगता है कि एक प्रधानमंत्री के नाते narendra modi जी वहां पे ध्यान दे वो तीन चार स्टेट के ऊपर और उनको अच्छा बनाए, ताकि बाकी जो स्टेट्स हैं उनका बोझ कम कम हो जाए और झगड़े भी कम हो जाए।
एक और ब्रेक के लिए मैं रुकता हूं और ब्रेक के बाद Aap Ki Adalat में raj thackeray पर इल्जामात और सवालात का एक और। उद्धव से जब किसने पूछा तो उन्होंने कहा कि ताली एक हाथ से थोड़ी बजती है, थोड़ी वो आगे बढ़े, थोड़ा मैं आगे बढ़ूं,
न्यूज़पेपर में लिखते हैं ताली एक हाथ से नहीं बजती, तो मैं क्या न्यूज़पेपर पे ताली मारूं?
क्या करें?
फोन उठाए बात कर ले, अगर होता तो होता, नहीं होता तो नहीं होता।
कभी-कभी दर्द देने वाले को भी इलाज करना चाहिए।
नहीं कुछ मेरे मैं मेरी थोड़ी झंडू की फैक्ट्री है। <laughs>